वेल्कम है स्टूरेंट्स आपका तलवाडा इजी स्टडी चैनल में तो देखिए कल मैंने आपको लेक्चर फर्स्ट में आपको हिस्ट्री बताई थी फिर लेक्चर टू में आपको जिनरेशन बताई थी अब उसी से लेटर जो हैं आपके एमसी क्यू प्रोवाइड करने जा रहे हो आपको ठीक है तो बीच में आप कोमेंट सेशन में आप अंसर भी दे सकते हैं ठीक है वीडियो पोस्ट करके ठीक है कहते दा वर्ड कंप्यूटर हैज विन ड्राइब फिर फ्रॉम बिच आफ दी लेंग्विज तो वर्ड कंप्यू आउटपूट एंड प्रोसेसिंग डिवाइस ग्रूप टुगेदर रिप्रिजेंट ठीक है इन्पूट आउटपूट इन्पूट आउटपूट एंड प्रोसेसिंग डिवाइस ग्रूप टुगेदर रिप्रिजेंट तो इस कोशन का अंसर देखी क्या हैगा कंप्यूट कुम्प्यूटर सिस्टम पहले आपको दिया है फिर आपको दिया इन्होंने इन्फोर्मेशन प्रोशेसिंग सईकल सर्किट बॉर्ड कंप्यूटर सिस्टम नेक्स्ट क्या अपका कहते हुआ इस्नलव प्रोचे क्या है लिए पर से अंसर जो है comment session में देना आई ठीक है इस question का जो an sir है हमारा बो है सबसे पहले क्या होती है हमारी हम keyword के तुरू ये mouse के तुरू input करते हैं ठीक है then joh friends हमने input की है उसकी process होती है process होने के बाद क्या होती है output हमें मिलती है monitor पे then वो क्यों हो जाता है हमारा store हो जाता है ठीक है तो इस question का answer क्या है fourth ठीक है next जो हमारा question है fourth कहते collecting the data and converting it into information इसका जो data कुछ भी है हमारी data जो भी है वो क्या हो रहा है convert हो रहा है जब information में तो वो data से लेके information तक जो भी working हो रही है उस चीज़ को क्या बोलते है processing तो इस question का answer क्या है हमारा first next जो है हमारा five कहते computer cannot perform question very easy input output thinking processing ठीक है यह common sense वाला question है इस question का जो answer आप comment session में मुझे देंगे ठीक है next है आपका question six कहते computer cannot perform which of the following function computer इस में से कौन सा function perform नहीं करता addition subtraction वेका केक division none of these तो इस question का answer क्या आएगा हमारा वेका केक ठीक है next है आपका कहते part numbers descriptions and number of parts orders are examples of यह किसके part कहते part number descriptions and number of parts orders are in examples of तो इस question का students answer है processing ठीक है next है आपका कहते benefits of computers है इसमें आपने बताना है कि computer का benefits कौन सा है तो first आपको option दी है इन्होंने कहते very fast and can store huge amount of data correct है यह next बोला इन्होंने provide accurate output either input is correct or not wrong ठीक है think about the processing सोचता है processing से लेटे नहीं तो इस question का answer के आगया हमारा first ठीक है next हमारा जो question है ninth question है कहते है collection of unprocessed item is collection of unprocessed जो process नहीं हुई है अभी तो जो process नहीं हुआ है अभी जो भी हमारा तो उसे क्या बोलते हम data क्या बोलते हैं उसे data ठीक है which among the following cycle which among the following cycle consists of क्याते कौन सा वो cycle है जिसमें input भी होती है processing होती है output होती है and then storage ठीक है तो यह आप यह पीछे भी करके क्या हो यह question तो यह चीज किसमें होती है यह इस question का अंसर के आएगा data की input होती है फिर processing होती है output होती है फिर storage होती है ठीक है तो इस question का अंसर के आगे हमारा five data next है हमारा कहते dash is data that has been organized and presented in meaningful fashion कहते dash है कहते क्या है वो चीज data की जो organize करती है data को किसमें meaningful fashion में ठीक है तो इस question का जो अंसर आएगा information information is data that has been organized and presented in meaningful fashion next है हमारा कहते data data or information used to run the computer is called data or information ठीक है used to run the computer is called तो इसमें देखो answer आपको options कहते है hardware cpu peripheral software तो data or information से कोई related ही नहीं है तो इस question का अंसर के आजाएगा हमारा none of these the steps and tasks needed to process data such as response to questions और clicking an icon अरकाल ठीक है तो इस question का जो answer है हमारा instructions क्या आएगा जो हमारी steps and tasks जो भी हो रहे हैं process में तो वो क्या है हमारी instructions है ठीक है earliest calculating device जो starting में सबसे पहले मैंने कल आपको करवाया भी था यह question क्या आएगा इसका earliest calculating device तो इसका आएगा अवेकस ठीक है अवेकस एक computer नहीं था यहां से starting हुई थी computer की ठीक है अवेकस अवेकस can perform तो इस question का आप अंसर मुझे comment section में देंगे ठीक है very very easy question है ठीक है next 16 question है आपका कहते है इस question को भी pause करके आपने पहले answer बताना है फिर करना है ठीक है क्या आएगा इसका रेपडलोजिया टेकनोलीजी ठीक है very very important question है यह नेक्स आपका कहते है पास्केलीन is also known as पास्केलीन को क्या बोलते है और ठीक है अवेकस बोलते है एडिंग मेशीन बोलते है डिवीजन मेशीन बोलते है डिफरेंस मेशीन कल मैंने आपको बताया था उसका क्या था calculating मेशीन था वेकस का पास्केलीन का क्या था एडिंग मेशीन था ठीक है नेक्स्ट पंच्र कार्ड वर फर्स्ट इंटर्ड्यूस बाइ हर्मन होल रिथी जिसको यह question आता था उसकी preparation बहुत अच्छी चली हुई है which of the following is known as father of computer which of the following is known as the father of computer यह question सभी को आना चाहिए चार्ल्स बेविस ठीक है next है आपका analytical engine developed by जो analytical engine है कल मैंने आपको यह करवाया है ठीक है analytical engine जो है इसके द्वारा चार्ल्स वेबेस जो कि हमारे father of computer है ठीक है next हमारा question है कहते है analytical engine developed during first generation of computer ठीक है analytical engine developed during first generation of computer used dash as a memory unit कहते है जो analytical engine है हमारी first generation में यह use किये गए है बनाया डिवल्प किये गए है तो इसमें जब तब memory unit कौन सा यूज किया गया है तो उस time पे जो memory unit यूज किये गया है counter wheels यूज किये गया है ठीक है next है आपका कहते है tabulating machines first was the first electro mechanical machine tabulating machine के आएक electro mechanical machine है इसे develop किस ने किया है जिसने पंच्ट कार को develop किया है उसी ने टेबलेटिंग machine को develop किया है तो इसका गया हर्मन होल रिथ्म next है who designed the first electronic computer any act who designed the first electronic computer any act इस question का जो answer आएगा जोन पर्सपर इकर्ट एंड जोन मुचली ठीक है next है आपका कहते first computer जिन बचों नहीं जो मेरी first और second वीडियो देखी होंगी ना उनको इस में से जितने भी यह questions है 100% में से उनको 98% question आते होंगे ठीक है तो इन questions को करने से पहले उन वीडियो जो मेरी last lecture दो हैं उनको देख लिना ठीक है कहते first computer which provides storage तो जो first computer है हमारा जो हमें storage प्रवाइड करता है वो क्या है EDSEC next है कहते है नेम दो first general purpose electronic computer तो general purpose electronic computer कौन सा है हमारा univac very very important question है general purpose electronic computer univac next है हमारा computer size is very large तो यह तो सभी को पता ही होगा जो हमारी first generation थी उसमें बहुत ही ज्यादा large size के computer थे ठीक है कहते है first generation computers were waste on ठीक है तो उसमें क्या use की जाती थी first generation में vacuum tubes जिसको यह question नहीं आता होगा उसे preparation करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है computer built before the first generation computer was computer built before the first generation computer was क्या आएगा इसका mechanical electrical electromechanical electronics तो इस question का जो answer आएगा हमारा electromechanical क्या बोला इनना कहते computer built before the first generation computer electromechanical ठीक है कहते first generation computer used dash language जो first generation के computer है वो कौन सी language यूज करते है machine language a next है आपका कहते speed of first generation computer was in जो first computer first generation के computer थे उनकी जो speed जो है किस में mirror की जाती थी तो उनकी जो speed है mirror की जाती थी microseconds में आपको याद होगा कल मैंने आपको जब जो theoretical portion में करवा रही थी तो उसमें बताया था कितने microseconds थी 30 microseconds ठीक है next है आपको आपके period of second generation computer was ठीक है period के second generation का कौन सा period मैंने आपको कल बताया भी था four वाली series और five four से लेके five वाली series क्या थी first और five से लेके six वाली series कौन सी है second generation ठीक है बस आपने ऐसे notice करके रखना है तो ऐसे नहीं होगा कभी भी कि आपको five six वाली सारी series दे दी है ठीक है तो इस question का जो answer आएगा third c part ठीक है next देखिए कहते time sharing become possible in dash generation of computer time sharing become possible in generations of computer time sharing become possible in generations of computer तो इस question का जो answer आएगा time sharing हो गया एक और था उसके साथ multitasking ठीक है second generation में यूज की किया है time sharing और multitasking ठीक है तो मैं आपको बोल रही हूं अभी इन questions को करने से पहले मेरी जो first two lecture है उनको देख लेना ठीक है आपको रोज के दो तीन में lecture जुरूर प्रवाइड करूंगी और इन lectures को आप देख लोगे आपको पक्का है 100 परसेंट है कि आपका जेओए 903 clear होगा इन्टीग्रेटर्डडड़ चिप्स और ICS was started to be used from which generations of computer इन्टीग्रेटर्डड़ चिप्स वस टार्टड़ तो यूज बिच जनरेशन इन्टीग्रेटर्डड़ चिप्स जो है कोनसी जनरेशन्स में यूज की गई है, तो यह सभी कोई पता होगा 3rd generation में, ठीक है Chip is common nickname Chip का जो common name है, वो क्या है तो वो है Integrated circuit Chip को ही हम क्या बोलते हैं Integrated circuit Next है हमारा 3rd generation Computers were made with जो 3rd generation के Computer है वो किस्से बने हुए है हमारे 3rd generation के Computer है हमारे वो बने हुए है Integrated circuit से ठीक है, very very important question है ठीक है, integrated chips used computer are made with integrated chips जो है किसे बनी हुई है, सभी को आना चाहिए ये question बहुत बार exams में repeat हुआ ही है silver, ठीक है next है हमारा केते a complete electronic circuit with transistors and other electronic component on small silicon chip is called complete electronic circuit with transistor and other electronic components on small silicon chip is called तो इस question का answer आएगा हमारा integrated circuits ठीक है, PC are considered fourth generation and contain, PC कहते हैं fourth generation में consider किये गए हैं तो ये contain क्या करते हैं, contain information, data, vacuum tubes microprocessor, transistors तो इस question का answer आप मुझे comment section में देना, pause करके इसका answer पहले बताना, ठीक हैं क्या आएगा इसका answer micro process ठीक है, next है हमारा artificial intelligence is an example तो ये जो हमारी fifth generation है, fifth generation जो की अभी development जो है under process में है, ठीक है next, first computer of India ठीक है, अब इसमें ध्यान से देख लेना, first computer of India बोला है जब इंडिया बोला है तो कौन सा आएगा, सिधार्थ कौन सा आएगा, सिधार्थ very very important question है ठीक है, computer's basic architecture was developed वाई ठीक है, जो basic architecture है computer का या फिर computer architecture जो है किसने developed किया है, जोन बोन, new man ने और आप comment section में मुझे बतायोगे कि इसकी development कब हुई थी ठीक है, जोन बोन, new man की development कब हुई थी ठीक है, who developed integrated chips तो इस question का जो अंसर है हमारा third, J के किल्वी आएगा, ठीक है JS किल्वी लिखा हुआ, ठीक है, JS किल्वी next है आपका कहते है, in latest generation computers instructions are executed, जो latest generation जो हमारी चली हुई है उसमें किते instructions जो execute किसमें की जाती है parallelly के sequentially, तो इस question का जो answer है हमारा वो क्या है, बोथ parallel भी होती है, और sequentially भी होती है ठीक है, next हमारा question है 44, तो 44 question में हमें क्या बोला, इन्होंने कहते, micro computer hardware consist of three basic categories of physical equipment जो micro computer, micro computer कौन से होते हैं, जो personal computer होते हैं ठीक है, जिसे normal user use करता है, उन्हें क्या बोलते हैं micro computer बोलते हैं, ठीक है, तो micro computer hardware क्या consist करता है, तीन parts इसे मुझे comment session में भी इसका answer आप बताऊगे ठीक है, तो इसका क्या आएगा, system unit, ठीक है, system unit जैसे की CPU गया, ठीक है, input और output, ठीक है memory, ठीक है, second आगा इस concern, next है हमारा, कहते है, which of the following option correctly express the meaning of term PC's, which of the following option correctly express the meaning of term PC's, तो इस question का जो answer है हमारा, second, personal computer widely available to individual workers with which they can assess information from layer systems and increase their personal productivity, which of the following is small microprocessor based computer designed to be used by one person at a time, तो क्या का इनोंने केते, कौन सी है, small microprocessor जो based है, किसके computer designed to be used by one person at a time, जो at a time, एक person ही उसे use कर सकता है, तो उस question का जो answer है, personal computer, 5, ठीक है, tablet PC is a typo, tablet PC जो है किसकी type है यह, tablet PC जो type है किसकी micro computer की, ठीक है, computers that are portable and convenient to use for users who travel are known as, ठीक है, portable computer कौन से होते हैं, पता है किसी को portable computers कौन से होते हैं, तो portable computer पुछे definition समझे लिजी है, इसकी portable computer वो होते हैं, जिनने हम एक जगा से दूसरी जगा, एक प्लेस से दूसरे प्लेस एजी लेके जा सकते हैं, तो वो होते हैं, portable computer, ठीक है, तो इसमें क्या आएगा हमारा fourth laptop, ठीक है, नेक्स्ट है हमारा केते हैं, desktop and personal computers are also known as, क्या बोलते हैं उने, desktop और personal computers को, तो वो किसकी option है, easy, very easy question है, क्या आएगा, इसका micro computer आएगा, इसका क्या आएगा, micro computer, 49 का answer, 50 है, next हमारा, ठीक है, which of the following uses a handheld operating system, तो handheld, handheld पूछ लिया, चाहे, palm top पूछ ले, handheld चाहे, palm top पूछ ले, आपसे, operating system, ठीक है, handheld also known as, palm top, ठीक है, चाहे handheld का पूछे, चाहे, palm top का, ठीक है, operating system कौन सा, इसका, PDA, क्या है, PDA, PDA की आप मुझे, full form बताएंगे, comment section में, ठीक है, तो next आपका 51 question है, हमारा, half century हमारी, पूरी हुई, next है, हमारा, कहते है, palm top computer, इस also known as, देखिए, मैंने आपको पहले बता के है, ठीक है, handheld, जो है, also known as, palm top computer, तो इसका answer के आगया, हमारा, handheld, ठीक है, next है, हमारा, कहते है, central computer, that hold, central computer, that hold, collections of data, central computer, that hold, collection of data, and programs, for many pieces, workstations, and other computer, is, other computer, is, तो, इस question का, जो answer आएगा, हमारा, central computer, कौन सा होता है, एक center में, computer लगा होता है, ठीक है, जितने भी सारे computer है, उसके साथ connected होते हैं, सारी information, वहीं से assess करते हैं, तो वो कौन सा हो गया, server, ठीक है, which computer is used for computer added design calculation, जो CAD है, computer added design, ठीक है, यह जो computer है, कौन सी टाइप के computer होते हैं, यह होते हैं, mini, mini computer होते हैं, mini computer बहुते हैं, जो special purpose के लिए use के जाते हैं, जैसे like as engineering वाले use कर रहे हैं, तो पर्टिकुलर किसी special task के लिए use के जाते हैं, उन्हें बोलते हैं, तो जैसे अब इन्होंने क्या पूछा है, कहते है, CAD calculations के लिए, कौन से computer यूज की जाते हैं, तो क्याएगा, mini computer ठीक है, कहते है, which of the following is generally costlier, तो इसमें बताना है, generally कहते है, costlier कौन सा computer है, तो एक होते है, micro, mini भी मैंने आपको बता दिया, micro भी बता दिया, आगया आगया, इसका answer के आएगा, generally costlier, costlier मतलब बहुत ही जदा cost वाले, ठीक है, तो वो कौन से होगे, mainframe computer होगे, ठीक है, mainframe computer ज dash to assess mainframe or super computer, ठीक है, कहते है, user generally apply to dash, dash to assess mainframe or super computer, तो इस question का जो answer आएगा, 55 का जो answer है, हमारा node, node to assess mainframe or super computer, ठीक है, next है, हमारा कहते है, these are specially designed computers that perform complex calculation extremely rapidly, ठीक है, जो complex calculations को perform करता है, externally, rapidly, ठीक है, वो कौन सा है, तो 56 का जो answer है, हमारा super computer, याद रखना है, इस question का answer, complex calculation, या फिर scientific calculation, पूछ लें आप से, ठीक है, या फिर आप से पूछ लें, better prediction, तो उस question का जो answer आएगा, super computer, next है, कहते है, a dash is large and expensive computer, capable of performing scientific business application, तो scientific business पहले बताचे की, आपको मैं जहां पर आगया, scientific and business application, बहां पर कौन सा है, super computer, ठीक है, next है, first super computer developed in India, यहाँ पर क्या लिखा है, developed in India, तो इंडिया में, कौन सा है, सबसे पहला, computer developed, पर्म, कौन सा है, super computer है, ठीक है, सिधार्थ जो था, super नहीं था, वो computer था, ठीक है, जो super computer है, पर्म आएगा, ठीक है, पर्तियुष is fastest super computer in the world, ठीक है, तो इंदी world में वो fourth number पर है, ठीक है, याद रखना बचे, पर्तियुष जो है, fastest super computer है, पूरे world में fourth number पर, एंड, इंडिया में जो है, ये, first number पर है, इंडिया में first number पर है, और पूरे world में fourth number पर है, ये इंडिया का पर्तियुष जो है, ठीक है, पर्तियुष super computer is dedicated for better forecasting, ठीक है, super computer है, तो better forecasting के लिए ही होगा, ठीक है, next है हमारा कहते है, which of the following is the India's first multi petaflop super computer, multi petaflop super computers, तो इस question का जो answer है हमारा पर्तियुष, क्या हैगा, पर्तियुष is the India's first multi petaflop super computer है, ठीक है, analog computer work on the supply of, ठीक है, तो analog computer जो है, किस पर work करते है हमारे, एक किस पर करते हैं, continuous electrical pulses पर, continuous electrical pulses पर हमारे जो analog computer है, काम करते हैं, ठीक है, आगे next कहते है, seismograph is an example of, seismograph क्या है, example है, कहते ही किस की है, तो आप बताओगे इसमें, क्या हैगा, seismograph का analog computer, ठीक है, seismograph के साथ, इसकी एक और example है, analog computer की speedometer, जो हमारे vehicles में use किये जाती है, ठीक है, speedometer and seismograph जो है, किस की example है, यह analog computer की, ठीक है, यह question पका आएगा, यह seismograph आजाएगा, यह speedometer आजाएगा, ठीक है, क्या आएगा, analog computer, these computers work while calculating the binary desert, यह जो computers work करते हैं, calculate by the binary desert, तो इसमें से किस का अंसर आएगा, कौन सा अंसर आएगा, 64 का digital, ठीक है, choose the odd one out, आपने इसमें से मुझे क्या बताना है, comment session में बताना है आपने, ठीक है, इस question का 65 का क्या अंसर आएगा, ठीक है, नेक्स्ट है, आपका, hybrid computer is the one having combined properties, तो इस question का जो hybrid computer है, एक होते है, analog computer, एक होते है, digital computer, और एक होते है, hybrid computer, hybrid analog computer में सिर्फ, analog जैसे मैंने आपको example बता थी, seismograph, speedometer में यूज़ कोते हैं, digital computer जो हमारे, ठीक है, hybrid computer वो computer है, जिसमें analog computer भी होते हैं, और digital computer भी होते हैं, ठीक है, hybrid computer जो combination से बना होता है, analog और digital से, ठीक है, next हमारा, which type of computers are used in hospitals, like ECG and analysis, ठीक है, तो इसके लिए जो हमारा answer है, hybrid, ठीक है, hybrid computers जो हैं, hospitals में यूज़ किये जाते हैं, जो की analog भी होते हैं, और digital भी होते हैं, general purpose computers are used for, जो general purpose के लिए यूज़ किया जाते हैं, computer, वो कौन से computer है, ठीक है, तो इसमें से आप बताओगे, general purpose के लिए, जो general purpose computer है, उनमें क्या use किया जाता है, ठीक है, तो इस question का जो answer है, creating a small database, database भी create होता ही है, ठीक है, calculation भी perform होती है, accounting भी होती है, तो क्या आगया, इसका answer, all of the, ever, which is not the example of special purpose computer, कौन सी इस में, special purpose computer की example नहीं है, तो देखिए, automatic aircraft landing, ये भी special किसी purpose के लिए यूज़ की गई है, ठीक है, word processor, word processor, जो है, हमारा, ms word, ms office power point, ठीक है, उसका, ये भी special purpose के लिए, multimedia हुए, ये भी special purpose के लिए, multimedia task के लिए, ठीक है, तो इस question का जो answer आएगा, not more line उने, तो ये जो question जो हमारा, गलत है, ठीक है, all of the, ever, नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पे none of these आएगा, ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, कहते, which type of computer is used in automatic aircraft landing, which type of computer is used in automatic aircraft landing, automatic aircraft landing, तो इस question का जो answer है, special purpose computer, जो special purpose computer है, वो क्यों होते है, automatic aircraft landing, ठीक है, तो इस question का students answer यहीं आएगा, फिर, automatic aircraft landing, ठीक है, यह भी है, word processor, इस question में students, none of these आएगा, नेक्स्ट देखिए, कहते, which of the following is the smallest and fastest computer imitating brain working, तो इसका क्या answer आएगा, हमारा, quantum computer, कौन सा है, quantum computer is the smallest and fastest computer imitating brain working, ठीक है, next है, हमारा, कहते, in which of the following computers are used, तो इसका क्या आएगा answer, in which of the following computers are used, banking में भी use होता है, offices में भी use होता है, educations में भी use होता है, तो इसका आजाएगा, all of these, कहते, it is the science that attempt to produce machines that display the same type of intelligence that humans do, तो इसका आएगा, artificial intelligence, which of the following deal with the design, constructions, operations, and use of robots, तो इसका अंसर आएगा, robotics, robotics, students, thanks, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो इसे like करना, share करना, ठीक है, और जो मैंने questions आप से पूछे है, उन questions के अंसर आप मुझे comment section में देना, ठीक है, thanks,